दोस्तों, इसको पानी में गिराने के लिए, जो मछली पकड़ने के लिए आप डालोगे, कितना डालोगे, ये कैसे बनाओगे इसको, কেমন করে বানাবেন, কতটা ফেলবেন সেটা দেখাচ্ছি। এই মশলাটা, এটা পনির মশলা, এই মশলাটা নেবেন পঁচাত্তর গ্রাম, ঠিক আছে, কথা শেষ। इस मसाला का, ये पनीर मसाला को आप लेंगे पचहत्तर ग्राम। ध्यान रखिएगा बात को, बहुत गौर से सुनिएगा। उल्टा सीधा अगर जरा सा कर दिया ना आपने तो फिर मसल मछली देख पाएंगे, मछली नहीं पकड़ पाएंगे। একটু বেশি উনিশ বিশ করে দিয়েছেন তো আপনারা মাছ ধরতে পারবেন না, অসম্ভব হয়ে যাবে মাছ ধরা সেখানে। পঁচাত্তর গ্রাম এই মশলাটা, पनीर मसाला लेंगे पचहत्तर ग्राम। डेढ़ सौ ग्राम मैं जो भात पुलाव का बात कर रहा हूँ वही भात पुलाव चाहिए इसमें, आप लोग मर्जी से नहीं बनाना। वो भात पुलाव डेढ़ सौ ग्राम लेना आपको लेना है। पच वो पहले ये पचहत्तर ग्राम इस मसाला को लेना, बर्तन में रखना, डेढ़ सौ ग्राम भात पुलाव डालना, उसको अच्छा से चकोटना और अच्छा से पेस्ट करना। करने के बाद उसमें पच्चीस ग्राम, पच्चीस एम एल, पच्चीस एम एल नारियल का सड़ा हुआ तेल होता है, अलग से मिलता है। नारियल का सड़ा हुआ, नारियल का ऊपर जो तेल होता है उठा के बेचता है चराई का दुकान में, नहीं होता है आपको करना पड़ेगा। इसका ये इंग्रेडिएंट्स छोड़ नहीं सकते आप। उसका पच्चीस एम एल दे के उसको अच्छा से मिलाना है, चकोटना है, ठीक है, अच्छा से मिलाना है, मिलाना इसका मेन चीज है। दूसरा, चौथा, हाड़िया, जो मैता होता है, भात हाड़िया, चावल का जो मैता होता है, जो निचोड़ के निकल लेते हैं, जो छिबड़ा रहता है उसको नहीं, जो चावल का हाड़िया सफेद सफेद बनता है वो हाड़िया 25 ग्राम उसमें डाल के अच्छा से चकोटना है। ये मैं जो प्रोसेस बता रहा हूं, अगर आगे पीछे कर दिया मेरा गलती मत मानना। पहले क्या बोला, पचहत्तर ग्राम ये मसाला, पनीर मसाला, उसके बाद मिलाना है उसमें डेढ़ सौ ग्राम भात पुलाव, लिख लीजिए इसको। उसके बाद उसमें मिलाना है आपको 25 ग्राम नारियल सड़ा हुआ का तेल, अच्छा से मिलाना, बहुत पेस्टिंग करना उसको। उसके बाद 25 ग्राम भात हाड़िया, जो चावल का सड़ा हुआ मैता हाड़िया बोलते हैं, उसको देके उसको अच्छा से चकोटना। उसके बाद 25 एम एल नारियल तेल उसमें डालना, डाल के उसको अच्छा से मिलाना। फिर एक चम्मच, एक चम्मच शहद को उसमें उठा के डालना और अच्छा से उसको मिलाना, ठीक है। मिलाने के बाद पाँच M L three X Ram देना। अगर आप बोलोगे हमके पास है नहीं भैया, तो नहीं है तो दूसरा देना, ठीक है। दूसरा जो होता है लिक्विड वो पाँच एम एल देना। देखिए अच्छा से मिलाना, सॉरी उसको पाँच एम एल मत देना, जो देसी होता है उसको तीन एम एल देना। ये गलती मत कर देना, पाँच एम एल मत दे देना, फिर कोई मछली को नहीं उठा पाओगे आप। देसी होता है तो उसको तीन एम एल देना, देखिए उसको अच्छा से मिलाना। महुआ है, बांग्ला है, कुछ भी है, तो उसको तीन एम एल देके उसको मिला के अच्छा से चकोटना। अब इसमें जितना आपको सत्तू का जरूरत है, आपको जितना दूर गिराना है, टाइट करना है, चना का सत्तू डालना है इसमें, उसमें मिला के आपको जैसे लड्डू गोल गोल लड्डू बनाए और उसको जितना दूर आपको फेंकना है उस हिसाब से टाइट करके उसको गिरा दीजिए। इसका काम खत्म। ওকে। পার্ট চতুর্থই আপনার একে ফেলার পদ্ধতি, নিয়ম কিভাবে ফেলবেন, এইটা এইটা সব কটাকে। পঁচাত্তর গ্রাম, পঁচাত্তর গ্রাম Panir Mashla, দেড়শো গ্রাম ভাত পোলাও, যে ভাত পোলাওটা আমি বলবো এরপর আপনারা পাবেন, বের পরের ভিডিও তো হতে পারে। সেই ভাত পোলাও দেড়শো গ্রাম দিয়ে ভালো করে পেস্ট করুন, পালিশ করুন এই মশলাটাকে। তাতে নারকোল পচার তেল পঁচিশ এম এল দিয়ে পালিশ করুন, হাঁড়িয়া পঁচিশ গ্রাম দিয়ে পালিশ করুন। পুরো মাখাবেন আর ভালো করে পর পর দেবেন, এর আগে পেছনে করবেন না, আগে হাঁড়িয়া দিয়ে দেবেন না, বিপদ ঘটে যাবে কিন্তু, বলবেন না আমাকে। তা হাঁড়িয়া দিলেন, নারকোল পচার তেল দিলেন, নারকোল পচার তেল দিলেন, তারপর হাঁড়িয়া দিলেন, তারপরে দেবেন নারকোল তেল পঁচিশ এম এল দিয়ে ভালো করে পালিশ করুন। এক চামচ, এরম চামচের এক চামচ মধু দেবেন, দিয়ে আর ভালো করে পালিশ করুন। থ্রি এক্স রাম পাঁচ এম এল, নচেত আপনার বাংলা তিন এম এল, এই যে কোনো একটা আপনি দিতে পারেন। থ্রি এক্স হলে খুব ভালো হয়, না হলে বাংলা তিন এম এল ওতে দিয়ে ভালো করে পালিশ করুন। প্রয়োজন আপনার যতটা প্রয়োজন ওইটাকে ছাতু দিন, ছোলার ছাতু, ভুট্টা ছাতু নয়, ছোলার ছাতু দিয়ে ভালো করে মাখান, লাড়ু করবেন, যত দূরে ছোঁড়ার ইচ্ছা হবে তো সেরকম শক্ত করবেন, ছুঁড়ে দেবেন। এই চারটা ফেলা শেষ হয়ে গেল, Panir Mashla ফেলা হয়ে গেছে। ध्यान दीजिए, आपने जो ध्यान दीजिए इस बात को, आपने जो ये मसाला मिला दिया, सत्तू मिलाने से पहले ये सोच लीजिए इतना मसाला है, ठीक है, आपको इतना बन गया चावल भात पुलाव दे के, तो आपको कम से कम उसमें पचहत्तर ग्राम, कम से कम पचहत्तर ग्राम आपको उससे उठा के रख देना है। उसके बाद सत्तू मिला के उसको पानी में गिराना है, जो उठा के रख दिया उसको टच में देना है, इसको नहीं, सॉरी, इसको जो आपने मिलाया, मिलाने के बाद सत्तू डालने को बोला ना, तो उससे पहले आप पचहत्तर ग्राम से अस्सी ग्राम उसको उठा के रखिए, क्योंकि उसको लड्डू का बदन में लगाना है, उसको उठा के रखिए। आपको जितना जरूरत है दिन भर का, जैसे मछली खाएगा वो खत्म हो जाएगा तो फिर मुश्किल है, उसको उठा के रखिए अलग से। उसके बाद सत्तू डालिए, फिर उसको चक मिला के लड्डू करके पानी में डालिए। যে এই ছাতু পোলাওটা বানানো হয়েছে, ছাতু ইয়ে সরি, এ, পনির মশলাটা আপনারা বানালেন কমপ্লিট, তৈরি হয়ে গেল ফেলার জন্য। ছাতু দেওয়ার পূর্বে, ছাতু দেওয়ার আগে আপনি ও থেকে পঁচাত্তর গ্রামের মতো তুলে রেখে দিন, সাইডে রেখে দিন, রেখে দিয়ে ওতে ছাতু মাখিয়ে ফেলে দিন। এই রাখা জিনিসটা আপনাকে আবার টাচ দিতে হবে। ये जो आपने अलग से पचहत्तर ग्राम रख दिया, आपके पास कोकोनट मिल्क लैपिंग है तो ये अगर पचहत्तर ग्राम है तो उसमें टेन परसेंट पच्चीस ग्राम सोच लीजिए, पच्चीस ग्राम दीजिए, पच्चीस ग्राम उसमें कोकोनट मिल्क लैपिंग को दे के अच्छा से फेंट लीजिए, फेंट के उसको रख दीजिए और लड्डू का बदन में ऐसे घींचते रहिए, ऊपर किनारे में घीस घीस के थोड़ा देते रहिए, काम खत्म। दूसरा ये हो गया, যেটা বাংলায় বলবো এবার, যে মশলাটা আপনি তুলে রেখে দিয়েছেন পঁচাত্তর পঁচাত্তর গ্রামের মতো, সেইটাতে টেন পার্সেন্ট মানে পঁচিশ পার্সেন্টই দিন, পঁচিশ গ্রাম, পঁচিশ গ্রাম কোকোনাট মিল্ক ল্যাপিং আমার যেটা আছে, নারকোল দুধের ল্যাপিং, নারিয়াল দুধ का जो ল্যাপিং, তো নারকোল দুধের ল্যাপিং পঁচিশ গ্রাম ওতে দিয়ে ওটাকে আবার ফাটুন ভালো করে, ফেটে নিয়ে ওটাকে রেখে দিন আর লাড্ডুর গোড়ায় টাচ দিতে থাকুন আর ঝড় বইতে থাকুক, আমার দেখার দরকার নেই, আপনাদের সব যাবে, সব ছিপ কাঁটা সব চলে যাবে। तो से ये हो गया, ये फेंकने का और टाच देने का तरीका। इस जो लड्डू आप गिराओगे, ये चराई डालने के लिए, ये दोनों चराई जब डालोगे, डालने के बाद ध्यान रखना क्या क्या लैपिंग आप दे सकते हो उस लड्डू में। कोकोनट मिल्क लैपिंग, नारियल दूध का लैपिंग आप दे सकते हो, दूध का मलाई, जो दूध का मलाई का लैपिंग है वो दे सकते हो। तीन मूर्ति आपके पास है तो तीन मूर्ति दे सकते हो। और आपका और क्या लैपिंग रह गया भैया? নারকোল দুধের ল্যাপিং, দুধের সরের ল্যাপিং, আপনার ওই এই এই लैपिंग, ये लैपिंग, इसका जो लैपिंग बना, ये तीन लैपिंग आप उसमें इस्तेमाल कीजिए, उसके सिवा और एक्स्ट्रा कोई लैपिंग का इस्तेमाल मत कीजिएगा, फिर तो गड़बड़ हो सकता है। ओके, तीन मूर्ति, सॉरी तीन मूर्ति भी आप उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। এই তিন চারটে জিনিস ওতে ল্যাপিংয়ে দিতে পারেন, পুরে দিতে পারেন, কোনো আপত্তি নেই, ঠিক আছে। এর যেটা বানাবেন এটা ল্যাপিংয়ে দেবেন ওপরে গায়ে, ये इसको जो बना के रखोगे लैपिंग के लिए वो ऊपर ही देना है, पूर में मत देना। पूर में तीन मूर्ति दे सकते हो, कोकोनट मिल्क दे सकते हो, आपका ना दूध का मलाई का लैपिंग दे सकते हो, आप अपना मर्जी से उसमें थोड़ा और नारियल डास्ट भी दे सकते हो, कोई बात नहीं, वो चलेगा। वो थोड़ा वो कोई बदबूदार चीज़ खुशबूदार चीज़ मत दे देना, बोला हल्का चीज़ उसमें देके इसको तैयार कर सकते हो। हो गया, ये बनाने का तरीका हो गया, फेंकने का तरीका हो गया, इसका टच हो गया। अब ये रह गया, इसको कैसे आपको बनाना है, इसको कितना मिनट हो गया, इसको बनाने का तरीका बताता हूँ, ध्यान दीजिए। ये जो खल मसाला है, एक दिन जो अब इसको जो गिराया, उसके बाद इसको कितना गिराना है, इसको आप लीजिए 200 ग्राम, तौल के तौल के 200 ग्राम लीजिए, लेके बर्तन में डालिए। उसमें पहले दीजिए भात पुलाव, इसका जो भात पुलाव बचा हुआ है 200 ग्राम लेंगे तो उसमें कम से कम 150 ग्राम आपको भात पुलाव देना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। कितना? डेढ़ सौ ग्राम भात पुलाव देना ही पड़ेगा। और आग, कम करना चाहेंगे तो 100 ग्राम, उससे कम मैं नहीं परमिशन दूंगा। और ज़्यादा ज़्यादा दे दोगे तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। डेढ़ सौ से सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक इसमें दे सकते हो। এতে এইটাতে দুশো গ্রাম মশলাটা, খোল মশলাটা নেবেন, ঠিক আছে, দুশো গ্রাম খোল মশলা নেবেন, নিয়ে তাতে দেড়শো গ্রাম ভাত পোলাও দেবেন, বা দুশো গ্রাম যাবেন না, বেশি হয়ে যাবে, দেড়শো গ্রাম ভাত পোলাও দেবেন, দিয়ে ভালো করে মাখাবেন। একশো গ্রাম হাঁড়িয়া দেবেন, ভালো করে মাখাবেন। পঞ্চাশ গ্রাম নারকোল পচা দেবেন, ভালো করে মাখাবেন। পাঁচ এম এল ইয়ে দেবেন, বাংলা বা থ্রি এক্স দেবেন, দিয়ে ভালো করে মাখাবেন। এবার যতটা আপনার প্রয়োজন ছাতু দেবেন, চটকাবেন, মাখাবেন, মুঠো করবেন, ফেলে দেবেন। क्या बोला मैंने? इसको 200 ग्राम लेना है, उसमें 150 ग्राम भात पुलाव देना है। जो भात पुलाव मैंने बताया हूँ, बता रहा हूँ, वही भात पुलाव देना है। 200 ग्राम भात पुलाव, 150 ग्राम भात पुलाव देना है, चकोटना है। 100 ग्राम कंजूसी करोगे तो 100 ग्राम तक, उससे नीचे नहीं। देखिए चकोटना है, उसमें 50 ग्राम मैदा हाड़िया जो देना है उसको देना है। देखिए चकोटना है, अच्छे से मिलाना है। उसमें नारियल सड़ा हुआ 50 ग्राम देना है, मिलाना है। मिलाने के बाद सत्तू मिलाओ उसको, चना का सत्तू मिलाओ उसको और लड्डू बनाओ, चराई में उतार दो। आप इस ये दोनों के सिवा आप क्या चराई डाल सकते हो? आपके पास तीन मूर्ति है तो पचास ग्राम डाल सकते हो, और नहीं है तो मैं जो महुआ चार, महुआ का जो चार दिया हूं उसको जरूर डालना है पचहत्तर ग्राम। क्या बोला? पचहत्तर ग्राम, पचास से पचहत्तर ग्राम, उससे ज़्यादा नहीं। पचास ग्राम डालोगे क्योंकि ठीक है, इसमें भी क्योंकि गुड़ महुआ है। पचास ग्राम वो महुआ का चार को लो, सेम तरीका से बनाओ, इसको जैसे बनाया। भात पुलाव दे के चकोटो, पचास ग्राम में पचास ग्राम भात पुलाव दे दो, चकोट दो, या सौ ग्राम भात पुलाव, उससे ज़्यादा देना है, सौ ग्राम भात पुलाव दे दो, चकोट दो। उसमें फिर आप वो डाल दो, पचास ग्राम हाड़िया डाल दो, और ना उसमें नारियल सड़ा हुआ मत देना, दोनों को डाल के चकोट के उसमें सत्तू डाल दो, चकोटो और लड्डू बना के डाल दो, ঠিক আছে। কি বললাম আমি? যে মহুয়া চার অলরেডি লোড করে রেখেছি, আপনি যদি না তৈরি করেছেন তাহলে অন্য কোনো মহুয়া চার নেবেন। সে কেনা মহুয়া চারই আপনি পঞ্চাশ গ্রাম নেবেন, বেশি দেবেন না। তাতে ভাত পোলাও দেবেন পঞ্চাশ গ্রাম, চটকাবেন, মাখাবেন, তারপরে পঞ্চাশ গ্রাম হাঁড়িয়া দেবেন, মাখাবেন, তাতে ছাতু মাখাবেন, লাড্ডু করবেন, ছুঁড়ে দেবেন। এতে কোনো মাটির প্রয়োজন নেই এখানে। কিন্তু তিন মূর্তি যদি ফেলতে চান তাহলে পঞ্চাশ গ্রাম ফেলবেন, তাতে কিন্তু মাটি দিয়ে মাখিয়ে ফেলবেন। अगर किसी के पास तीन मूर्ति है तो वो अगर इस चार के साथ गिराना चाहता है तो पचास ग्राम ही गिराना है, उसमें मिट्टी डाल के मिलाना है, दो असला मिट्टी, जो जो ऐठल वाला मतलब टाइट वाला मिट्टी नहीं, जिसमें रेता भी आधा आधा होता है, ठीक है, দো আসলা বলতে हैं। যে দো আসলা মাটি সেইটা ওতে অতটাই দেবেন যতটা চার, ওর থেকে একটু বেশি দেবেন, দিয়ে মাখিয়ে ওটাকে লাড়ু করে ফেলে দেবেন। এইখানে হলো সমাপ্তি। কিভাবে চার ফেলবেন, কিভাবে ল্যাপিং লাগাবেন, কিভাবে পুর করবেন। ওকে, এর
दोस्तों ये विश्वनाथ बाबू का टचअप बना हुआ है, देख लीजिए, टचअप यही है, ये ओरिजिनल टचअप बना है, बाद में मत सवाल कीजिए, जो टचअप मैं दे रहा हूँ वही है।
सब्सक्राइब कीजिए, फिर इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए। इंस्टाग्राम का आईडी इस वीडियो में भेज दीजिए और उससे पहले आप ये वो लिख दीजिए जो आप सब्सक्राइब किया या नहीं किया और इंस्टाग्राम आईडी आपका क्या है, उसके बाद ही फॉलो कीजिएगा, नहीं तो वेटिंग में पड़े रहेंगे। अभी बहुत सारे वेटिंग में पड़ा हुआ है, कोई समाचार नहीं दे रहा है, मैसेज देने के बाद भी नहीं दे रहे हो आप लोग, तो मेरा कौन सा खेती में खेती का मूली जा रहा है भैया। तो इंस्टाग्राम में आने से पहले आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को दबा लेना है। इस लास्ट वीडियो में आपको अपना पहचान बताकर आपको लिखना है जो आप सब्सक्राइबर हो या नहीं, या तो इंस्टाग्राम आपका आईडी क्या है वो लिखना है और आपने उस टाइप उसके बाद ही फॉलो करना है, तभी जाके आप इंस्टाग्राम में एक्सेप्ट होंगे। और इसके बीच में एक बात बता देता हूँ, वो सिस्टम ऑन है जिसका इंस्टाग्राम आईडी है ऑलरेडी सेव एक्सेप्ट है और सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, किसी वजह से सब्सक्राइब अनसब्सक्राइब हो गया है, वो चेक कर लीजिए, शायद हो सकता है बहुत सारे निकल चुके होंगे। अगर निकल गए हैं तो मेरे बस का नहीं है, मैं देख नहीं पाऊँगा कौन निकला कौन नहीं निकला। आप लोग फिर से सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और चेक कर लीजिए अपना सब्सक्राइबर लिस्ट, इसको चेक करके और फॉलो भेजिए, लिख के भेजिए, आईडी लिख के भेजिए एंड फॉलो कीजिए। ओके, गुड लक
दोस्तों। टोटल Panir Mashla, के एस मसला, भात पुलाव के अंदर टोटल इस छौक के अंदर एक सवाल रहा आप लोगों के ऊपर, वो है कास मसला, के ए एस। ये तीन नाम का जॉइंट है, क्लियर बता दिया आप लोगों को, लेकिन इसका फुल फॉर्म क्या हो सकता है, जो इस सवाल का जवाब दे पाएगा, कुछ भी थ्योरी मांगे, इवन मेरा जो घिरनी है वो भी मांग लेगा तो दे दूंगा, वादा वादा वादा। जिंदा रहा वो सवाल का जवाब आने तक, अगर मैंने देख लिया तो मैं सवाल का जवाब सही रहा तो आपको इनाम मिलेगा। বন্ধুগণ, এই পুরো ফর্মুলার মধ্যে একটাই প্রশ্ন, কাস, কে এ এস, কাস মশলার ফুল ফর্ম, কে এ এস এর ফুল ফুল ফর্ম যে বলতে পারবে, যে কোনো থিওরি তার মনে জাগবে আমার কাছ থেকে, সে পুরস্কার হিসাবে পাবে। ইভেন আমার তালা পর্যন্ত সে যদি পুরস্কার চায়, তা সে তালাও আমি পুরস্কার হিসাবে তাকে দিয়ে দেব। কিন্তু যদি জীবিত থাকি এই উত্তর পাওয়া পর্যন্ত, তার আগে যদি মালিক ডেকে নেয় তো আমার কিছু করার নেই। মনে রাখবেন के ए एस, याद रखिएगा के ए एस इसका फुल फॉर्म, लेकिन मैं कभी बताऊंगा नहीं, पूछिएगा मत सही हो रहा है कि गलत हो रहा है, आप जवाब देते रहिए। जिस दिन होगा सही उस दिन घोषणा कर दूंगा। मालिक एक है, जुबान भी एक है। अल्लाह हाफिज़।